नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका STENO GURUJI यूट्यूब चैनल में। दोस्तों आज के वीडियो में हम लोग देखेंगे राजस्थान स्टेनोग्राफर के पेपर को देखेंगे। इसमें हम लोग द्वितीय प्रश्न पत्र को देखेंगे, ठीक है। इसका प्रीवियस ईयर का पेपर भी हमने सॉल्व कराया है, अगर आपने नहीं देखा है तो वीडियो के प्लेलिस्ट में मिल जाएगा, R S M S S B stenographer करके बनाया है, उसमें जाके आप देख सकते हैं, सारा उसमें मैंने सॉल्व कराया हुआ है। यहाँ पे हम दोस्तों हम लोग देखेंगे हिंदी के पेपर को, जो कि द्वितीय प्रश्न पत्र होगा आपका, जिसमें हिंदी और अंग्रेजी के क्वेश्चन होंगे। तो हिंदी में हम लोग देखेंगे, देखिए ग्यारहवें नंबर पे जो है पत्र एवं उसके प्रकार यानी कार्यालयी पत्र के प्रारूप के विशेष संदर्भ में क्वेश्चन को देखेंगे। और ये सभी क्वेश्चन राजस्थान के किसी न किसी एग्जाम में पूछे गए क्वेश्चन है, ठीक है। तो एग्जाम की दृष्टि से बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो आप लोग इसको जरूर देखिएगा। इसका पीडीएफ आपको हमारे टेलीग्राम पर मिल जाएगा, टेलीग्राम का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। अगर आप हमारे लिंक से या ग्रुप से नहीं जुड़ पा रहे हैं तो आप गूगल प्ले स्टोर से टेलीग्राम इंस्टॉल करेंगे और उसमें STENO GURUJI सर्च करेंगे तो भी आप हमारे ग्रुप से जुड़ जाएंगे। तो ये दो ये जो क्वेश्चन है ये एग्जाम की दृष्टि से बहुत इंपॉर्टेंट है। आपने प्रीवियस पेपर को देखा होगा, तो इस पार्ट से रिलेटेड कम से कम आपके पाँच से छः क्वेश्चन जो है आपको मिल जाएंगे। तो अगर इस वीडियो देख लेंगे तो I hope कि चार पाँच क्वेश्चन जो है आप आराम से कर लेंगे, ठीक है। तो वीडियो को स्टार्ट करने से पहले दोस्तों कुछ लोगों का अभी कन्फ्यूजन बना हुआ है कि इसमें निगेटिव मार्किंग है या नहीं है। तो देखिए नोटिफिकेशन में जो पहले दो हज़ार अठारह वाला नोटिफिकेशन आया था उसमें जो सिलेबस आया था मैं दिखाता हूँ आपको। देखिए ये जो सिलेबस है, ये सिलेबस है आपका दो हज़ार अठारह वाला, ठीक है। दो हज़ार अठारह वाले सिलेबस में यहाँ लिखा गया था, सॉरी यहाँ लिखा गया था कि निगेटिव मार्किंग रहेगी, ठीक है, एक तिहाई अंक काटा जाएगा। लेकिन फिर जब दो हज़ार बीस में ये फिर रीओपन हुआ था, ठीक है, दो हज़ार बीस में रीओपन हुआ था, तो उसको मैं दिखाता हूँ आपको। देखिए हम नोटिफिकेशन पे आ गए हैं। अट्ठारह आठ दो हज़ार बीस को फिर से संशोधित नोटिफिकेशन आया था, संशोधित विस्तृत विज्ञप्ति आई थी, यानी कि फॉर्म फिर से रीओपन किया गया था, ठीक है। तो यहाँ पे हम लोग चलते हैं। देखिए यहाँ पे नीचे की तरफ दिया गया है, देखिए विशेष नोट दिया गया है, ठीक है। विशेष नोट में आप देखेंगे शीघ्र लिपि भर्ती परीक्षा दो हज़ार अठारह में नकारात्मक अंकन यानी निगेटिव मार्किंग के प्रावधान को विलोपित किया जाता है, ठीक है। पहले जो था उसमें नकारात्मक था, लेकिन अब यहाँ पे विलोपित किया जाता है, मतलब हटाया जाता है, ठीक है। बाकी यहाँ पे पहला ऑप्शन ही, यहाँ पे पहला नंबर देखिए वहीं पे दिया गया है कि निगेटिव मार्किंग नहीं रहेगा, ठीक है। तो इसके लिए आप लोगों को परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। अब निगेटिव निगेटिव जो है मार्किंग यानी कि नकारात्मक अंक नहीं काटा जाएगा। तो सभी क्वेश्चन आपको करने होंगे, ठीक है, टेंशन लेने वाली बात नहीं है। जो क्वेश्चन आते होंगे सभी, क्योंकि पर्याप्त समय आपको मिलेगा, तो ज़्यादा समय ना लेते हुए चलिए वीडियो की ओर बढ़ते हैं। यहाँ पे देखिए बाकी चीज़ें सिलेबस वगैरह सब वही रखा गया है, ठीक है। यहाँ पे देखिए नीचे वाले में देखिए परीक्षा की स्कीम एवं पाठ्यक्रम पूर्व विज्ञापन संख्या तेरह अठारह के जो प्रकाशन में आया था वही यथावत रहेगा, ठीक है। तो सिलेबस सब कुछ वही रहेगा, सिलेबस में खाली इतना परिवर्तन किया गया कि निगेटिव मार्किंग हटा दी गई। तो चलिए अब स्टार्ट करते हैं।
उससे पहले दोस्तों अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल ऑन कर देना और अपने दोस्तों के साथ वीडियो शेयर करना ताकि वो भी इसका लाभ ले सकें। एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से सभी क्वेश्चन इंपॉर्टेंट होंगे, तो आप लोग इसको देख लीजिएगा और पी डी एफ भी आपको टेलीग्राम मिल जाएगा, वहाँ पे भी देख लीजिएगा। हम कोशिश करेंगे कि आपका इक्कीस तारीख से पहले पहले सभी जितने हिंदी के सिलेबस हैं सबको कंप्लीट करा देंगे, ठीक है। एक दिन में दो वीडियो कम से कम देने की कोशिश करेंगे, जितना ज़्यादा हो पाएगा हम उतना कर देंगे, ठीक है। तो आप लोग तैयारी करते रहिएगा। यहाँ पे देखिए पहला क्वेश्चन है, तो वीडियो को लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना। यहाँ पे देखिए पहला क्वेश्चन है, पूर्व में प्रेषित पत्र की याद दिलाने के लिए भेजा जाने वाला पत्र कहलाता है, ठीक है। अब तो आपका डाउट क्लियर हो गया होगा कि माइनस मार्किंग रहेगा कि नहीं रहेगा, ठीक है। अब आप जान लो रहेगा। इसके अलावा अगर आप कुछ भी सुनते हो, कुछ भी कहीं पढ़ते हो तो फिर आपकी मर्जी है, ठीक है। हर कोई अपना अपना कहने के लिए स्वतंत्र है, किसी को आप रोक नहीं सकते। कोई माइनस मार्किंग लगा सकता, कोई नहीं लगा सकता, ठीक है। फिलहाल आपने ऑफिशियल नोटिस जो है वो देख लिया है। तो इसमें सही जवाब क्या हो जाएगा, उसको क्या बोलते हैं, पूर्व में प्रेषित पत्र की याद दिलाने के लिए, ठीक है। जैसे इंग्लिश में रिमाइंडर बोलते हैं ना कि हमने रिमाइंडर भेजा था उसका क्या हुआ, तो उसको बोलते हैं अनुस्मारक। हिंदी में अनुस्मारक बोलते हैं, इंग्लिश में रिमाइंडर बोलते हैं, ठीक है। तो ऑप्शन सी यहाँ पे सही जवाब हो जाएगा। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं हम लोग। किसी पद पर नियुक्ति प्राप्त करने हेतु लिखे गए पत्र का प्रारूप होता है, ठीक है। किसी पद पर जब आपको नियुक्ति दिया जाता है तो उस पर जो प्रारूप लिखा जाता है वो किस प्रारूप में लिखा जाता है ये आपको बताना है, ठीक है। वो आपका लिखा जाता है, जैसे आप आवेदन मांगते हैं ना, आवेदन पत्र होता है, वो क्या होता है, नियुक्ति प्राप्त करने के लिए जो पत्र लिखते हो आप वो आवेदन पत्र होता है, ठीक। आवेदन भेजते हो, यानी एप्लीकेशन जिसको बोलते हो, ठीक है। अगला है निविदा सूचना का उद्देश्य होता है, क्या होता है ये बताना है आपका। निविदा होता है जैसे किसी डिपार्टमेंट या मिनिस्ट्री या कहीं भी किसी भी बड़े कंपनी या ऑफिस में जब कोई चीज़ की रिक्वायरमेंट होती है, चाहे वो स्टेशनरी हो, चाहे वो बिल्डिंग में कुछ काम करवाना, कुछ भी हो, तो उसके लिए निविदा निकाला जाता है, ठीक है। तो उसकी उसका उद्देश्य क्या होता है, तो उसका उद्देश्य होता है सामान की आपूर्ति करवाना, निर्माण कार्य करवाना, सामान की नीलामी करवाना, उक्त सभी। तो यहाँ पे सभी का मतलब निविदा का मतलब ही होता है चाहे जिससे रिलेटेड हो, चाहे आपके यहाँ कूड़ा कबाड़ा पड़ा हो उसको बेचना हो, ठीक है, या कूड़े कबाड़े उठाने के लिए नीलामी लगवानी हो, जो भी है, तो उसके सभी यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा उक्त सभी, ठीक है। ऑप्शन डी यहाँ पे आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, एक ही पत्र जब एक साथ कई प्रेषितों को भेजा जाता है तो इसको क्या कहते हैं, ठीक है। एक पत्र जब एक ही साथ कई प्रेषितों को भेजा जाता है, कई लोगों को भेजा जाता है, तो उसको बोलते हैं अधिसूचना। क्या बोलेंगे, अधिसूचना, ठीक है। वीडियो वीडियो ज़्यादा लंबा ना हो इसलिए हम थोड़ा सा तेज़ी से चलेंगे, ठीक है, क्योंकि अभी हम लोगों को बहुत सारे क्वेश्चन सॉल्व करना है और रिवाइज भी करना है। ऑप्शन डी यहाँ पे आंसर हो जाएगा, ठीक है। और आपके पास समय बहुत कम बचा हुआ है तो आप लोग इसको रिवाइज कर लीजिएगा।
कार्यालय पत्र का मसौदा लिखते हुए, इसमें टोटल तिरपन क्वेश्चन हम लोग देखेंगे। कार्यालय पत्र का मसौदा लिखते हुए सबसे पहले किसका उल्लेख किया जाता है? इससे आपको इस वीडियो से कम से कम चार से पाँच क्वेश्चन मिल जाएंगे। आपने पिछला प्रीवियस पेपर हमारा देखा होगा, प्रीवियस पेपर जो दो हज़ार ग्यारह में एग्जाम हुआ था उसका हमने पेपर अपलोड कर दिया है। अगर आपने नहीं देखा तो टेलीग्राम पर मिल जाएगा, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगा, नहीं तो प्लेलिस्ट में आप जाएंगे R S M S S B stenographer के नाम से हमने एक प्लेलिस्ट बनाया है, उसमें आपको सब कुछ मिल जाएगा, ठीक है। उसमें देखिएगा इससे रिलेटेड कितने क्वेश्चन आए हैं। तो यहाँ पे देखिए, कार्यालयी पत्र का मसौदा लिखते हुए सबसे पहले किसका उल्लेख किया जाता है, ये आपको बताना है। किसका किया जाता है सबसे पहले? सबसे पहले किया जाता है आपका, आता है सबसे पहले पत्र क्रमांक संख्या यानी लेटर नंबर आएगा, ठीक है। तो ऑप्शन वन यहाँ पे सही जवाब हो जाएगा। अगला क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अधिसूचना के संबंध में पी डी एफ आपको मिलेगा, उसमें भी और इसमें भी सब में आपको आंसर भी मिल जाएगा, आंसर दिया हुआ है, ठीक है। अधिसूचना के संबंध में कौन सा कथन सही नहीं है, ये आपको बताना है। अधिसूचना, जब अधिसूचना जारी की जाती है तो उसमें कौन सा कथन संबंध नहीं है, ठीक है। तो देखिए इसमें सरकारी आदेशों, नियमों का आदि का आदि की घोषणा होती है, ये बात भी सही है। इसका संबंध आम जनता और संबंधित व्यक्तियों से होता है, ये सही नहीं है, ठीक है। अधिसूचना जो निकाला जाता है उसमें इसे राजपत्र व समाचार पत्रों में प्रकाशित किया जाता है, ये बात सही है, या प्रथम पुरुष शैली में लिखी जाती है, ठीक है। तो किस शैली में लिखी जाती है ये भी क्वेश्चन पूछा जाता है, ठीक है। कौन सा नोट किस शैली में लिखा जाता है, तो इसको भी ध्यान रखिएगा आप। तो यहाँ पे सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन बी, ठीक है, ऑप्शन बी हो जाएगा। क्वेश्चन को ध्यान से पढ़िए, कौन सा सही नहीं है ये पूछ रहा है, तो ऑप्शन बी जो है वो सही नहीं है। अगला क्वेश्चन है आपका, निम्न में से कौन सा पत्र कार्यालयी पत्र में शामिल नहीं है, ठीक है। कार्यालय आदेश हो गया, परिपत्र हो गया, अधिसूचना हो गया, तो यहाँ पे निमंत्रण पत्र जो है वो कार्यालय में नहीं होता, ठीक है, निमंत्रण पत्र यहाँ पे शामिल नहीं होगा, ऑप्शन सी यहाँ पे आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, कार्यालयी पत्र में इनमें से क्या नहीं होना चाहिए, ठीक है। स्पष्टता, संक्षिप्तता, सरलता, आडंबरपूर्ण भाषा शैली, ठीक है। तो सही बात है, आडंबरपूर्ण नहीं होना चाहिए, स्पष्ट शब्दों में लिखा होना चाहिए और भाव जो है वो स्पष्ट होना चाहिए, संक्षिप्त में लिखा जाना चाहिए, बहुत ज़्यादा सारांश, बहुत ज़्यादा विस्तृत में नहीं लिखना है और सरल भाषा में होना चाहिए। तो यानी ऑप्शन बी यहाँ पे सही जवाब हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रतिवेदन शब्द की रचना किन शब्दों से हुई है, सही विकल्प पर निशान लगाएं। देखिए यहाँ पे सब क्वेश्चन पूछा हुआ है। आठवां क्वेश्चन देखिए आपका री एग्जाम में पूछा गया था एल डी सी वाले दो हज़ार सोलह वाले में, ठीक है। तो सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो यहाँ पे पूछ रहा है प्रतिवेदन शब्द की रचना किन शब्दों से हुई है, सही विकल्प का पर निशान लगाएं। क्या हो जाएगा, किससे हुई है, प्रति और वेदन से हुई है। किससे हुई है, प्रति और वेदन से हुई है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, भारत सरकार के प्रारूपों में अर्धशासकीय पत्र के संदर्भ में उपयुक्त कथन है। भारत सरकार के प्रारूपों में अर्धशासकीय पत्र के संबंध में उपयुक्त कथन है, ये आपको बताना है। सही जवाब हो जाएगा क्या होगा? कार्यालय का नाम पता लिखने की आवश्यकता नहीं होती, ठीक है। अर्धशासकीय जिसको आप इंग्लिश में कहते हो D O letter, demi official letter, ठीक है, तो ये हो जाता है आपका। कार्यालय का नाम पता लिखने की जरूरत नहीं होती क्योंकि उसमें से पहले से प्रिंट होता है, ठीक है। दाहिनी ओर सबसे ऊपर पत्र संख्या, फिर भारत सरकार, फिर मंत्रालय का नाम व पता तथा उसके नीचे दिनांक अंकित होती है, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए कौन सा कथन उपयुक्त है, तो यहाँ पे जो बी है वो सही है। दाहिनी ओर सबसे ऊपर देखेंगे तो उसमें पत्र संख्या, ठीक है, फिर भारत सरकार, फिर मंत्रालय का नाम जिसे रहेगा और उसका पता अंकित रहता है, ठीक है, ये do letter होता है। तो यहाँ पे ऑप्शन बी जो है वो सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, अर्धशासकीय पत्र में संबोधन अभिवादन होता है, ठीक है। अर्धशासकीय पत्र में do letter में कैसे होता है? महोदय के स्थान पर प्रिय या प्रिय सुश्री जो भी होता है, डियर लगा के, जैसे इंग्लिश में डियर लगाते हैं ना, हिंदी में प्रिय या जो भी सुश्री, अगर लेडीज है तो सुश्री या प्रिय लगा के, ठीक है, श्री लगा के इस तरह से संबोधन का करते हैं, ठीक है, अभिवादन के लिए। तो यहाँ पे सही जवाब ऑप्शन सी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, अर्धशासकीय पत्र के अंत में अधोलेख के रूप में लिखा जाता है। देखो वीडियो थोड़ा सा बड़ा जरूर हो सकता है क्योंकि तिरपन क्वेश्चन है, इसलिए हम थोड़ा जल्दी चल रहे हैं, थोड़ा तेजी से चल रहे हैं। अगर आपको लगे तो आप वीडियो को स्पीड में करके भी देख सकते हैं। यहाँ पे सही हो जाएगा, अर्धशासकीय पत्र के अंत में अधोलेखक अधोलेख के रूप में लिखा जाता है। क्या लिखा जाता है? अधोलेख के रूप में लिखा जाता है। भवदीय की जगह पे आपका सद्भावी लिखा जाता है, आपका सद्भावी। ऑप्शन डी यहाँ पे आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, ज्ञापन की भाषा होती है किस शैली में होती है? देखिए ज्ञापन की भाषा किस शैली में होती है? ज्ञापन की भाषा हमेशा अन्य पुरुष में होती है, अन्य पुरुष शैली में होती है, यानी ऑप्शन सी जो यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है आपका, ज्ञापन के संदर्भ में उपयुक्त कथन है। ज्ञापन के संदर्भ में उपयुक्त कथन कौन सा है? ठीक है, अगर हम चार ऑप्शन बोलेंगे तो वीडियो ज़्यादा लंबा होगा, इसलिए सीधा आंसर देखिए यहाँ पे। ज्ञापन के में ज्ञापन में न संबोधन होता है और न भवदीय जैसा स्वनिर्देशन होता है, ठीक है, तो यहाँ पे सही कथन हो जाएगा ऑप्शन बी। अगला क्वेश्चन है, कार ज्ञापन व कार्यालय ज्ञापन में मुख्य अंतर है। ठीक है, एक ज्ञापन निकलता है, एक कार्यालय ज्ञापन निकलता है, तो दोनों में अंतर क्या है ये आपको बताना है। तो दोनों में जो मेन डिफरेंट है वह है ज्ञापन एक ही मंत्रालय या विभाग में काम में लिया जाता है, ठीक है, और जबकि कार्यालय ज्ञापन जो होता है वो विभिन्न मंत्रालयों एवं विभागों के लिए भेजा जाता है, ठीक है।
अगर कोई इंटरनल निकालना चीज़ें होती हैं तो ऑर्डर निकलता है, यानी कि ज्ञापन निकलता है, ठीक है। और जो कार्यालय ज्ञापन होता है, जो ऑफिस ऑर्डर होता है, वो दूसरे मंत्रालय और दूसरे विभागों में भी भेजा जाता है, ठीक है। तो सही जवाब हो जाएगा यहाँ पे ऑप्शन बी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कार्यालय आदेश की भाषा होती है किस शैली में होती है, आपको बताना है। कार्यालय आदेश की भाषा, ठीक है, किस शैली में होती है? अन्य में होती है। यहाँ पे सही जवाब जो हो जाएगा, यहाँ पे कार्यालय आदेश की भाषा प्रथम, अन्य, मध्यम, लेकिन यहाँ पे सही जवाब होगा उपयुक्त में से कोई नहीं, ठीक है। ऑप्शन डी यहाँ पे सही जवाब हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, कार्यालय आदेश के संबंध में कौन सा कथन असत्य है, ये आपको बताना है। कार्यालय आदेश के संबंध में कौन सा कथन असत्य है? सही जवाब हो जाएगा कार्यालय आदेश व्यक्तिगत पत्र होता है, व्यक्तिगत पत्र नहीं होता है कभी भी, ठीक है। कार्यालय आदेश व्यक्तिगत पत्र नहीं होता, तो यही कथन असत्य है, ठीक है। ऑप्शन डी यहाँ पे आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, जब किसी कार्यालय में किसी शासकीय पत्र, ज्ञापन अथवा आदेश को एक साथ अनेक प्रेषितों को भेजा जाना होता है तो उसे कहते हैं, क्या कहते हैं आपको बताना है। जब किसी कार्यालय में किसी शासकीय पत्र, ज्ञापन अथवा आदेश को एक साथ अनेक प्रेषितों को भेजा जाता है तो उसे क्या बोलते हैं? उसको बोलते हैं परिपत्र। क्या बोलेंगे? परिपत्र, ठीक। ऑप्शन सी यहाँ पे आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, परिपत्र लिखा जाता है। परिपत्र केंद्रीय कार्यालयों द्वारा अपने अधीनस्थ कार्यालयों के लिए भी लिखा जाता है। एक कार्यालय द्वारा अपने अधीनस्थ सभी अनुभागों को भी लिखा जाएगा। उच्च अधिकारियों द्वारा अधीनस्थ अधिकारियों को भी परिपत्र लिखा जाएगा, यानी कि उपयुक्त सभी हो जाएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, जिन सूचनाओं को राजपत्र में प्रकाशित नहीं किया जाता है तथा समाचार पत्र आदि द्वारा प्रकाशित किया जाता है उन्हें क्या बोलते हैं? ठीक है, उसको बोलते हैं प्रेस विज्ञप्ति, यानी कि प्रेस में होगा, गजट में नहीं छपेगा, ठीक है, प्रेस विज्ञप्ति बोलते हैं उसको, ठीक है। ऑप्शन बी यहाँ पे सही जवाब हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, सरकारी नियम, आदेश, चेतावनी, नियुक्ति, अवकाश आदि से संबंधित सूचना को निम्न संबंधित व्यक्तियों एवं आम जनता के लिए राजपत्र यानी कि गजट जिसको बोलते हैं, ठीक है, में प्रकाशित किया जाता है, उसको क्या बोलते हैं, ये आपको बताना है। उसको बोलते हैं अधिसूचना, ठीक है। प्रेस विज्ञप्ति जो होता है वो केवल नोटि न्यूज़पेपर में छपता है, ठीक है। और यहाँ पे देखिए उसको बोलते हैं अधिसूचना। अधिसूचना जो होता है वो गजट में छपता है, ठीक। अगला क्वेश्चन है, अधिसूचना लिखी जाती है कौन सी शैली में, ये अब आपको बताना है। अधिसूचना अन्य पुरुष शैली में लिखी जाती है, ऑप्शन सी यहाँ पे आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, अधिसूचना लिखी जाती है, ये अन्य पुरुष में हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है यहाँ पे, भारत सरकार के गजट भारतीय राजपत्र के भाग हैं, कितने भाग हैं? यहाँ पे सही जवाब हो जाएगा चार भाग हैं, ऑप्शन डी यहाँ पे सही जवाब हो जाएगा, ऑप्शन डी, ठीक है।
अगला क्वेश्चन है, विभिन्न सरकारी और गैर सरकारी प्रतिष्ठान अपनी गतिविधियों, निर्णयों आदि की जानकारी देने के लिए, खाली पदों को भरने के लिए, वस्तुओं के क्रय विक्रय के लिए, सेवाओं लेने सेवाएं लेने एवं देने के लिए, कोई भी जानकारी देने के लिए, खोए हुए लोगों व अपराधियों आदि के संबंध में सूचना प्राप्त करने के लिए जिसका प्रयोग किया जाता है उसको क्या बोलते हैं, ये आपको बताना है। उसको बोलते हैं विज्ञापन। ठीक है, क्या बोलेंगे? विज्ञापन। विज्ञापन जारी किया जाता है उसके लिए। यहाँ पे सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन बी। अगला क्वेश्चन है, सरकारी एवं गैर सरकारी प्रतिष्ठानों द्वारा अपने किसी निर्माण कार्य को संपन्न कराने, सामान की आपूर्ति करवाने, अपने सामान की नीलामी करवाने आदि के लिए उक्त कार्य को कर सकने वाले व्यक्तियों को सूचनार्थ समाचार पत्रों आदि में प्रस्तावों का जो आमंत्रण प्रकाशित किया जाता है उसको क्या बोलते हैं? उसको बोलते हैं निविदा सूचना। ठीक है, पहले क्वेश्चन में आपने पढ़ा था ना, निविदा किसके किसके लिए निकाला जाता है। ठीक है, तो उसको बोलते हैं निविदा सूचना। ऑप्शन डी यहाँ पे सही जवाब हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जब किसी मामले की सार्वजनिक जानकारी करनी होती है तो उसके लिए क्या जारी किया जाता है? उसके लिए जारी किया जाता है विज्ञप्ति। ठीक है, सार्वजनिक जानकारी के लिए विज्ञापन निकाला जाता है, विज्ञप्ति जारी की जाती है। अगला क्वेश्चन है आपका, किसी सरकारी सूचना, निर्णय अथवा नीति को यथावत जनता तक पहुंचाने के लिए जिसका प्रयोग किया जाता है उसमें जिसमें प्रकाशन की तिथि व समय भी लिखा जाता है, तिथि के बाद उसका प्रकाशन किया जा सकता है अथवा प्रकाशनार्थ लिखा जाता है, उसको क्या बोलते हैं? उसको बोलते हैं आपका प्रेस विज्ञप्ति। क्या बोलते हैं? प्रेस विज्ञप्ति। ठीक है, ऑप्शन सी यहाँ पे सही जवाब हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, पूर्व में लिखे गए पत्र को कोई जवाब प्राप्त नहीं होने पर अथवा उसके द्वारा प्रदत्त निर्देशों पर अपेक्षित कार्यवाही नहीं होने पर उसकी याद दिलाने के लिए जो पत्र लिखा जाता है उसको क्या बोलते हैं? क्या बोलते हैं? उसको बोला जाता है अनुस्मारक। ठीक है, पहले क्वेश्चन आपने देख लिया है, अनुस्मारक, जिसको रिमाइंडर आप भेजते हो ना। अगला क्वेश्चन है, जब किसी समाचार की विषय वस्तु एक हो, प्रेषक भी एक हो, किंतु प्रेषित यानी पाने वाला जो व्यक्ति है, प्रेषक भेजने वाला, प्रेषित पाने वाला, ठीक है, ध्यान रखिएगा, अलग अलग हो, तब वह समाचार पत्र किसका रूप ले लेता है, यह आपको बताना है। वो रूप ले लेता है परिपत्र का, उसको क्या बोलते हैं? परिपत्र बोला जाता है। अगला क्वेश्चन है आपका, भारत सरकार ने कृषि मंत्रालय द्वारा सड़क एवं परिवहन मंत्रालय को निम्न में से क्या प्रेषित किया जाएगा? ठीक है, उसके लिए क्या निकाला जाएगा? कार्यालय ज्ञापन निकाला जाएगा। ऑप्शन सी यहाँ पे सही जवाब हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, किसी पत्र का जवाब नहीं भेजने पर कठोर भाषा या चेतावनी युक्त शब्दों का प्रयोग किया जाता है, ठीक है, उसको क्या बोलते हैं? उसको बोलते हैं स्मारक पत्र में। ठीक है, जब एक बार आपने पत्र लिखा उसका कोई रिप्लाई आया तो रिमाइंडर देते हैं, तो उसमें आप कुछ सजेशन दे देते हैं, नहीं तो ये कार्रवाई की जाएगी, ये भी आप बता देते हैं। ठीक है, मुझे यह कहने का निर्देश हुआ है जैसे शब्दों का प्रयोग किया जाता है, किसमें किया जाता है? ये किया जाता है आपका सरकारी पत्र में। ठीक है, मुझे यह कहने का निर्देश हुआ है, सरकार द्वारा जो भी निर्देश मिलता है वो आप सरकारी पत्र में उसको लिखते हो, तो ये किया जाता है सरकारी पत्र में। ठीक है, तो सही जवाब ऑप्शन बी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है आपका, एक ही सरकार के विभिन्न मंत्रालय आपस में सरकारी पत्र नहीं लिख सकते। आपस में पत्र व्यवहार करने के लिए उन्हें किसका सहारा लेना पड़ता है? उनको सहारा लेना पड़ता है कार्यालय ज्ञापन का। ठीक है, कार्यालय ज्ञापन निकलता है, यानी कि ऑप्शन ए यहाँ पे सही जवाब हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अनेक अधिकारियों को एक ही सूचना प्रेषित करने के लिए कौन सा प्रारूप प्रयुक्त होता है? ठीक है, इतना पढ़ लेंगे तो आपको इसमें से अलग से कहीं ज़्यादा क्वेश्चन नहीं आएगा। इतना पढ़ लेंगे तो आप जो भी उसमें क्वेश्चन आएगा एलिमिनेशन मेथड अपना के सही आंसर आप कर लेंगे, गलत नहीं होगा। ठीक है, आपने नहीं देखा है तो पिछला जो दो हज़ार ग्यारह वाला पेपर है उसको देख लीजिएगा, इस वाले सिलेबस के लिए इतना सफिशियंट है। ठीक है, पी डी एफ भी आपको टेलीग्राम पर मिल जाएगा। यहाँ पे देखिए क्वेश्चन नंबर चौंतीस है, अनेक अधिकारियों को एक ही सूचना प्रेषित करने के लिए कौन सा प्रारूप प्रयुक्त होता है, यह आपको बताना है। ठीक है, कौन सा होता है? परिपत्र। क्या प्रारूप प्रयुक्त किया जाता है? परिपत्र। ऑप्शन बी यहाँ पे सही जवाब होगा। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा शब्द संबोधन शब्द है? ठीक है, संबोधन शब्द कौन सा है? संबोधन है आपका पूजनीय, प्रिय, महोदय, ठीक है, सुश्री, ये क्या हो जाएगा? संबोधन शब्द है। ऑप्शन सी यहाँ पे सही जवाब हो जाएगा। अगला है, स्वनिर्देश में लिखा जाता है। स्वनिर्देश में क्या लिखा जाता है? आपका आज्ञाकारी। क्या लिखा जाएगा? आपका आज्ञाकारी। ऑप्शन ए यहाँ पे सही जवाब हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस प्रकार के पत्र में प्रेषक का नाम व पद का उल्लेख आरंभ प्रारंभ में बाईं ओर किया जाता है? यह आपको बताना है। ठीक है, किसमें किया जाता है? अर्धशासकीय पत्र में। अर्धशासकीय पत्र में बाईं ओर किया जाता है। ठीक है, यहाँ पे सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन बी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रेस विज्ञप्ति में सबसे ऊपर दाहिनी ओर लिखा जाता है। सबसे ऊपर देखिए प्रेस विज्ञप्ति निकलता है तो सबसे ऊपर दाहिनी ओर क्या लिखा रहता है? दाहिनी ओर लिखा रहता है प्रकाशनार्थ। ठीक है, प्रकाशन के लिए निकाला जाता है। ऑप्शन बी यहाँ पे सही जवाब हो जाएगा। कार्यालय पत्र के अंत में लिखा जाता है, क्या लिखा जाता है? पत्र, कार्यालय पत्र के अंत में भवदीय। क्या लिखा जाता है? सिंसियरली लिखते हो ना, भवदीय। ऑप्शन डी यहाँ पे सही जवाब हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, अनुस्मारक पत्र। अनुस्मारक समझ रहे हो ना, रिमाइंडर। पत्र में पिछले पत्र को तिथि व पत्र क्रमांक किस बिंदु में लिखे जाते हैं? ठीक है, ये आपको बताना है। तो ये लिखे जाते हैं संदर्भ। ठीक है, संदर्भ में। ऑप्शन ए यहाँ पे सही जवाब हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है आपका, निम्न में से किस प्रारूप में संबोधन होता है?
किस प्रारूप में संबोधन का शब्द आता है? यहाँ पे आता है आवेदन वाले प्रारूप में, ठीक है, जब हम आवेदन वाले निकालते हैं, एप्लीकेशन जिसको बोलते हैं। अगला क्वेश्चन है, सरकारी अथवा गैर सरकारी प्रतिष्ठानों द्वारा अपने किसी निर्माण कार्य करवाने के लिए उक्त कार्य करने योग्य व्यक्तियों के सूचनार्थ समाचार पत्र में प्रकाशित की जाती है। क्या किया जाता है? सरकारी गैर सरकारी कुछ भी प्रतिष्ठान काम करवाना है, काम तोड़वाना है, बिल्डिंग बनवाना है, पुताई करवाना है, रंग मंगवाना है, स्टेशनरी मंगवाना है, कुछ भी करना है, फाइल जो है डिस्ट्रॉय करवाना, जो भी करना है, उसके लिए निविदा निकाली जाती है, ठीक है, ध्यान रखिएगा। अगला क्वेश्चन है, सरकारी कार्यालयों, बैंकों और व्यवहारिक संस्थाओं द्वारा किया जाने वाला पत्र व्यवहार क्या कहलाता है? ये होता है आपका औपचारिक। क्या होता है? औपचारिक। ऑप्शन ए यहाँ पे सही जवाब हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से पत्र का अंग नहीं है। निम्न में से कौन सा पत्र का अंग नहीं है? संबोधन। संबोधन जो है पत्र का अंग नहीं है, ठीक है। आरंभ, अंत, मुख्य विषय वस्तु ये तो होता है, संबोधन पत्र का अंग नहीं है। अगला क्वेश्चन है, अनौपचारिक पत्र में प्रेषक का पता लिखते हैं। औपचारिक और अनौपचारिक दो टाइप के पत्र हो गए, ठीक है। अनौपचारिक में प्रेषक का पता ऊपर दाहिनी ओर लिखते हैं, ठीक है, ऊपर दाहिनी ओर जो लिखते हैं वो अनौपचारिक होता है, ठीक है, उसको अनौपचारिक पत्र बोलते हैं। ऑप्शन ए यहाँ पे सही जवाब हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है आपका, औपचारिक पत्र में पत्र पाने वाले का पता लिखा जाता है ऊपर बाईं की तरफ, ठीक है, बाईं ओर ऊपर की तरफ। अगला क्वेश्चन है, प्रशासनिक कार्यों को संपन्न करने के उद्देश्य से सरकार कर्मचारियों द्वारा औपचारिक भाषा में लिखे गए पत्र कहलाते हैं। सही जवाब क्या हो जाएगा? सही जवाब हो जाएगा इसमें से कोई नहीं, व्यक्तिगत पत्र, शासकीय पत्र, सामाजिक पत्र, कुछ नहीं, ठीक है, ऑप्शन डी यहाँ पे सही जवाब हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, एक ही सरकार के विभिन्न मंत्रालयों द्वारा आपस में लिखे गए पत्र कहलाते हैं, उसको क्या बोलेंगे? कार्यालय ज्ञापन। जब निकलता है तो एक ही सरकार के विभिन्न मंत्रालय द्वारा जो आपस में निकलते हैं उसको बोलते हैं कार्यालय ज्ञापन, ठीक है, यहाँ पे सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन डी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अधिसूचना की समाप्ति पर स्वनिर्देश के स्थान पर होता है। स्वनिर्देश के स्थान पर क्या होता है? हस्ताक्षर एवं पद नाम, सचिव या उप सचिव, ठीक है। जब आप लेटर लिख रहे होते हैं तो आप जब कोई आप मैटर पूरा हो गया उसके बाद आप अपना हस्ताक्षर लिखते हैं, उसके नीचे डेजिग्नेशन लिखेंगे, ठीक है, यानी कि जो भी हैं आप सचिव उप सचिव, क्योंकि अधिसूचना जारी किया जा रहा है तो जो भी होंगे वो लिखेंगे। ऑप्शन बी यहाँ पे सही जवाब हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, राजस्थान सरकार के कार्यालयी पत्रों में सबसे ऊपर लिखा जाता है। राजस्थान सरकार की बात कर रहा है, ठीक है, तो राजस्थान सरकार में क्या लिखा जाएगा? पत्र क्रमांक व दिनांक।
सभी में लिखा जाता है पत्र क्रमांक व दिनांक, चाहे राजस्थान हो चाहे कोई सरकार हो, ठीक है। कर्मचारियों के उपार्जित अवकाश की स्वीकृति हेतु निकाला जाने वाला पत्र क्या कहलाता है? कर्मचारियों के उपार्जित अवकाश की स्वीकृति हेतु निकाले जाने वाला पत्र क्या कहलाता है? कहलाता है कार्यालय आदेश। ऑप्शन बी यहाँ पे सही जवाब हो जाएगा, कार्यालय आदेश, ठीक है। तो यहाँ पे सही जवाब हो जाएगा कार्यालय आदेश निकलता है, ठीक है। कर्मचारियों के उपार्जित अवकाश की स्वीकृति हेतु निकाला जाने वाला पत्र क्या कहलाता है? कार्यालय आदेश कहलाता है। ऑप्शन बी यहाँ पे सही जवाब हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, अनुस्मारक के बारे में कौन सी बात गलत है, यह आपको बताना है। देखिए पूछा गया था R P S I R P S C P S I exam दो हज़ार ग्यारह में पूछा गया था, अनुस्मारक के बारे में कौन सी बात गलत है। इसमें जितने क्वेश्चन है सारे प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन हैं, ठीक है, और सारे आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट है। तो इस क्वेश्चन को एक बार जरूर देख लीजिएगा एग्जाम से पहले। यहाँ पे सही जवाब क्या हो जाएगा? अनुस्मारक गजट में प्रकाशित होता है, ये बात गलत है। अनुस्मारक गजट में प्रकाशित नहीं होता। अनुस्मारक तो आपने जिसको भेजा है उसको फिर से रिमाइंडर के तौर पे भेजेंगे, ठीक है। और अगला क्वेश्चन है और इस वीडियो का आखिरी क्वेश्चन है, अर्धशासकीय पत्र में प्रेषित की संबोधन शैली होती है, क्या होती है ये आपको बताना है। तो संबोधन शैली होता है प्रिय योगेश जी, या जिसका भी नाम जो भी रहेगा, ठीक है। तो क्या हो जाएगा? प्रिय लगा के कहेंगे, ठीक है। जैसे कहते हैं dear Sharma ji, dear Yadav ji, dear mister ji, dear Pandey ji, जो भी रहेंगे, जो भी उनका सरनेम रहेगा लास्ट में तो वो भी लगा देते हैं, ठीक है। तो बस यही लगा के करते हैं। तो यहाँ पे सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन सी, ठीक है। तो इसका पी डी एफ आपको हमारे टेलीग्राम पर मिल जाएगा। I hope कि वीडियो आपको पसंद आया होगा, तो वीडियो को लाइक कर देना और अपने दोस्तों के साथ भी शेयर कर दीजिएगा, ठीक है। जो भी आपका ग्रुप होगा उसमें शेयर कर दीजिएगा ताकि वो भी इसका लाभ ले सकें। पी डी एफ इसका आपको हमारे टेलीग्राम पर मिल जाएगा। टेलीग्राम से अगर आप नहीं जुड़े हैं तो जुड़ जाइएगा। आप गूगल प्ले स्टोर से जाकर टेलीग्राम इंस्टॉल करेंगे और उसके बाद उसमें Stenoguruji सर्च करेंगे तो आप सीधा हमारे ग्रुप से जुड़ जाएंगे, ठीक है। तो इसको यहीं पर रखते हैं। नेक्स्ट वीडियो में हम और हिंदी के सिलेबस को लेके आएंगे। सारे जितने भी ग्यारह चैप्टर हैं आपके हिंदी से वो सारे।